स्वास्थ और सौंदरी के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को क्लिक कर दे ताकि हमारे आने वाले वीडियोज की अपडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्ते और स्वांदारी काई ऐसे पोशक्ततों पाए जाते हैं जो स्किन को हेल्दी वजवा बनाए रखता है दही में लैक्टिक एसीड पाए जाता है जो ना सिर्फ चहरे की जुडियों को दूर करने में मदद करता है बलकि बढ़ती उम्र के लक्षनों को कम करने में भी सहायता करता है नियामे दह के इस्तमाल से चहरा बेदाग वह खिला-खिला नजराने लगता है इसके साथ ही बादाम रोगन ओयल का इस्तमाल चहरे की खोई चमक को वापस लाने के लिए सबसे ज़्यादा किया जाता है बादाम रोगन में ओमेगा-3 fatty acid के साथ-साथ कई ऐसे nutrients पाय जाते हैं जो इसकि के dead cells को remove करता है साथ ही ports को clean करता है नियमित बादाम रोगन ओयल का इस्तमाल करने से तवचा पर जमी गंदगी साफ हो जाती है जिससे तवचा साफ निखरी वह बेदाग नजराने लगती है तो फिर दही के साथ बादाम रोगन ओयल को चहरे पर कैसे apply करना है इसके बार मे जाने के लिए बनेरे सुडियो के साथ इसके लिए एक बॉल में एक चमच दही ले ले इसके बाद इसमें एक छोटा चमच बादाम डोगन ओयल डाल कर अच्छे से मिक्स कर ले जब यह अच्छे से मिक्स हो जाए तब इसे अपने फेस पर apply करें इससे लगाने के लिए अपने चहरे को किसी गीले तॉली की साहता से साफ कर ले इसके बाद ब्रश की साहता से इसे अपने पूरे चहरे वगर्दन पर apply कर ले कुछ देर इसे स्कीन में एब्जॉर्ब होने दे फिर पानी से चहरा धोले बहतर रिजल्ट पानी के लिए इसे हफ़ते में दो से तीन बार जरू ट्राय करें नियमित स्पैक का इस्तमाल करने से आपको मिलता है इवन टोल और खिला-खिला चहरा साथी चहरे के डार्क दाईयां जुड़ियां अनेक समस्याओं को दूर करने में मदद मिलती हैं तो फिर आज आपने इस वीडियो में चहरे पर दही के साथ बादाम रोगन और लगाने के कुछ पहतर इन फायतों के बारे में जाना है आशा है आपको हमारा ये वीडियो अवशी ही पसंद आया ह होगा हमारे नए नए स्वास्ति और जांदरे संबंधी जानकार्यों को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा हमारी वीडियो पसंद आई हूं जिसे लाइक और शेयर जरूर करें ताकि इसी तरह हम नएनी जानकार्यां आप तक पहुचाते रहें धन् झाली हमारे धन्मारे जिसा उर्ड़ाइब कर लेहें जानकार्य जानकार्यों को सब्सक्राइब को से लाइ नए सब्सक्राइब को सब्सक्राइब कोईट पस्प्वट मैंब।